तो देखिए कितनी क्रिस्पी इनकी आवाज़ आ रही है। ये बहुत ही अच्छी घर पर बन के तैयार होंगी amla candy. बिल्कुल मार्केट में मिलने वाली amla candy की तरह और खाने में जो बहुत ही टेस्टी रहेंगी। आंवला हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। एक बार बनाइए और साल भर तक खाइए। तो देखिए, आंवला हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है और ये हमारे बहुत ही फ़ायदे करता है। अभी सर्दियों में ही इसका सीज़न होता है तो आंवले का यूज़ ज़रूर कीजिए और ख़ुद को स्ट्रॉन्ग बनाइए। इनको बनाना बहुत ही easy है और फ्रेंड जिसको भी वीडियो पसंद आए लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हम लेंगे 400 ग्राम आंवला। हमने फ्रेश आंवले यहाँ पे यूज़ करे हैं। आंवला जब भी लो तो बिल्कुल साफ़ आंवला लेना चाहिए, फ्रेश रहे। और फिर हम इनको उबाल लेंगे। हमें इसको पानी में नहीं उबालना है। अगर हम इसको पानी में उबालेंगे तो इसमें लिक्विड हो जाएगा। हम एक कुकर लेंगे और कुकर में पानी डालकर हम इसको स्टीम करेंगे। हमने रख दिया है यहाँ पर स्टैंड। और फिर हम इसमें एक जाली रखेंगे। आपके पास जाली ना हो तो आप कुछ ऐसा बर्तन ले लीजिए जिसमें छेक हो और उसमें स्टीम हो सके। तो हम यहाँ पर आंवले को रख देंगे और फिर हम इसको ढककर छोड़ देंगे जिससे कि हमारे जो आंवले हैं वो स्टीम हो जाए। तो देखिए 10 मिनट बाद हमारे जो आंवले हैं वो गल कर रेडी हो गए हैं। हम इनको चेक कर लेंगे। तो देखिए कितने अच्छे से हमारे जो आंवले हैं वो गल गए हैं। तो चलिए अब हम इसको निकाल लेते हैं। अभी आंवले गर्म हैं तो हम इसको केयरफुली चिमटे की हेल्प से निकाल लेंगे। एक थाली में अलग करते जाएंगे। स्टीम करने से क्या होता है ना, स्टीम करने से इसके अंदर पानी नहीं जाता है और ये बिल्कुल सूखे रहेंगे, क्योंकि अब हम इनका पेस्ट बनाने वाले हैं तो हमें पानी की ज़रूरत नहीं होगी। तो देखिए कितने अच्छे से हमारे आंवले गल कर रेडी हो गए हैं। अब हम इसका बीज निकाल लेंगे। इसको मैशर की हेल्प से हम इसको दबा देंगे और इसको जो गुठलियाँ हैं ना, इसके बीज जो हैं वो निकल कर आसानी से अलग हो जाएंगे। तो देखिए ये गरम है, हम इसको बहुत ही सावधानी से इनको निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने आपको आंवले की एक और रेसिपी शेयर की थी, आंवले और मिर्च के अचार वाली, वो भी बहुत टेस्टी होती है और उसको ज़रूर बनाइए क्योंकि सर्दियों में ही आंवला मिलता है। तो आंवले का पूरा यूज़ कीजिए। रेसिपी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ जाकर आप ज़रूर चेक कीजिए। बहुत ही easy recipe है और आंवला हमें ज़रूर खाना चाहिए। बस ये सर्दियों में ही मार्केट में आता है तो इसका यूज़ ज़रूर करें। तो देखिए हमने आंवले को ठंडा कर लिया है। अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार और इसमें डालकर हम इसको अच्छे से पीस लेंगे। हमें इसका पेस्ट बनाना है और पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। धीरे धीरे मिक्सी को चलाते जाइए, ये अपने आप से अच्छे सा एक पेस्ट बनकर रेडी हो जाएगा।
पानी का यूज़ बिल्कुल भी ना करें और देखिए कितना अच्छा हमारा पेस्ट बनकर रेडी हुआ है। तो चलिए अब हम इसको पका लेते हैं। अब हमने लिया है एक पैन और इसमें हम इस पेस्ट को डाल लेंगे और अच्छे से इसको चलाएँगे। गैस की फ्लेम को लो ही रखेंगे और लो फ्लेम पे ही हम इसको पका लेंगे। तो इसको हम धीरे धीरे भूनते जाएँगे, चलाते जाएँगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ा सा हमने लिया है यहाँ पे अदरक कद्दूकस करके और इसको हम अच्छे से चलाते रहेंगे, इसमें मिक्स कर लेंगे और इसको भी पेस्ट के साथ में भून लेंगे। तीन से चार मिनट तक हम इसको अच्छे से भून लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। हमने यहाँ पर एक कटोरी चीनी ली है। आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ी सी ज़्यादा भी आप रख सकते हैं। जैसे भी आपको amla candy बनाना हो, आपको ज़्यादा मीठी बनानी है तो आप मीठा ज़्यादा रखिए। आपको खट्टी मीठी बनानी है तो आप इसमें थोड़ी सी कम रखिए। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी चीनी ली है और इसको अच्छे से हम भूनते जाएँगे। हम चीनी को बिल्कुल मेल्ट कर लेंगे और तब तक हम इसको चलाते रहेंगे। तो देखिए मुझे यहाँ पर दस मिनट हो गई हैं इसको पकाते हुए और ये थोड़ा सा हार्ड होना स्टार्ट हो गया है। तो जब ये इस स्टेज पे आ जाए ना, थोड़ा सा हार्ड होने लगे, पकने लगे, तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे कॉर्नफ्लोर, जिससे कि ये जम जाएगा। कॉर्नफ्लोर मैंने यहाँ पर डेढ़ से दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी हमें ज़्यादा ऐड नहीं करना है और फिर हम इसको घोल कर इसमें मिला देंगे। तो देखिए अच्छे से इसको चला देना है, जिससे कि जो हमारा ये amla candy का पेस्ट है ना, ये अच्छे से थोड़ा गाढ़ा हो जाए। और इसको अब हम अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा विनेगर। दो चम्मच हमने यहाँ पर विनेगर लिया है, जिससे कि जो इसकी चीनी है ना, वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और जमेगी नहीं। अगर आपके पास विनेगर ना हो तो आप इसमें दो चम्मच नींबू का रस का भी यूज़ कर सकते हैं। विनेगर डालने से जो हमारी amla candy है वो लॉन्ग लास्टिंग रहेगी, जल्दी ख़राब नहीं होगी। तो देखिए अब हम इसको अच्छे से चलाते रहेंगे और जब तक कि ये टाइट ना हो जाए ना, पैन को छोड़ने ना लगे, तब तक हमें इसको चलाते रहना है। अच्छे से चलाते हुए हम इसको भून लेंगे। तो देखिए धीरे धीरे ये टाइट होने लगा है और इसने पैन को भी छोड़ दिया है। तो अब हम इसको गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो हमने यहाँ लिया है बटर पेपर, उस पर हमने अच्छे से घी लगा लिया है और फिर जो हमारा जो बैटर है ना, उसको हम इसमें फैला देंगे और बैटर को हम तब रखें इस पर जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए। तो देखिए बिल्कुल जमा नहीं है हमारा ये पेस्ट, थोड़ा सा इस तरह की थिकनेस आपके पेस्ट में रहनी चाहिए। और फिर हम इसको अच्छे से फैला देंगे और फिर हम इसको रैप कर देंगे। तो अब हम इसको अच्छे से फोल्ड कर देंगे।
और एक बेलन की हेल्प से हमें इसको शेप दे देनी है। ज़्यादा मोटा नहीं रखना है और ज़्यादा ही पतला रखना है, इसको हम मीडियम रखेंगे और शेप देते जाएंगे। और फिर हम इसको आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे जिससे कि ये सेट हो जाए। तो देखिए हमारी जो amla candy है वो अच्छे से सेट हो गई है और कितनी टेस्टी है हमारी बनकर रेडी हुई है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए अब हम लेंगे एक नाइफ़, उस पर हम तो देखिए ऐसे ही काटने में मुश्किल रहेगा तो हम क्या करेंगे, हम लेंगे शुगर पाउडर और शुगर पाउडर में चाकू को डिप करेंगे और इजीली फिर इसको काट लेंगे। लगाते जाएंगे शुगर पाउडर को और इसको कट करते जाएंगे, फिर ये बहुत ही easy से कट जाएगा। तो इसी तरीके से हम इसके पीस बनाकर रेडी कर लेंगे। तो देखिए हमने जो अपने amla candy है वो अच्छे से कट कर ली है। और फिर हमें क्या करना है, एक एक पीस हमें उठाते जाना है और शुगर पाउडर में हमें इसको फोल्ड करते जाना है। तो देखिए इस तरीके से हम अपने सारे पीस रेडी कर लेंगे। कितनी अच्छी हमारी amla candy बनकर रेडी हुई है, जो कि खाने में भी बहुत ही टेस्टी है और हमारी सेहत के लिए भी ये बहुत ही अच्छी रहती है। और हमने अपनी amla candy में अदरक का भी यूज़ किया है, जो कि हमें सर्दी से बचाएगा और गर्म रहेगा। तो देखिए इस सर्दी आप भी amla candy बनाइए, अपने हाथों से बनाइए और सबको खिलाइए, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्थी रहेगी। तो देखिए इस तरीके से हम अपनी amla candy बनाकर रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए और अपने एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिए कि आपकी amla candy कैसी बनी है। तो देखिए कितनी अच्छे से हमारी जो amla candy है घर पर easy से बनकर रेडी हो गई है। इसको आप एक साल तक यूज़ कर सकते हैं, स्टोर करके रख सकते हैं और ये अभी सॉफ्ट रहेगी। पाँच से छः घंटे के बाद ये हार्ड हो जाती है। तो देखिए फिर हम इसको कंटेनर में भरकर रख लेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you for watching.